चलिए, तो मैं आपसे यही बात कर रहा था कि मेटाबॉलिज्म दो प्रकार का होता है। मैंने सीधा सीधे बोला कि अगर कहीं पे सिंपल कंपाउंड से मतलब कि जुड़ जुड़ कर सिंपल से कोई कॉम्प्लेक्स चीज का बने, बनना हो, कॉम्प्लेक्स चीज बने, तो उसको आप बोलोगे एनाबॉलिज्म, और अगर कहीं पर कॉम्प्लेक्स चीज टूट रहा हो सिंपल में, उसको आप बोलोगे कैटाबॉलिज्म, उसको आप बोलोगे कैटाबॉलिज्म। एक सिंपल सा ट्रिक है। देखो भाई, अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स चीज सिंपल में टूटेगा तो उसको क्या करना पड़ेगा? काटना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? काटना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? काटना पड़ेगा। तो, तो कैटाबॉलिज्म, तो कैटाबॉलिज्म क्या हो गया? जहां पर एनर्जी रिलीज होगी, जहां पर एनर्जी फाइनली रिलीज होगी। एनाबॉलिज्म में एनर्जी कंज्यूम होगी, और ये एनर्जी कहां से आएगा? ये एनर्जी कैटाबॉलिज्म से ही आएगा। यही एनर्जी, हाँ मैं बात कर रहा था कि सीएच बॉन्ड और पीएच बॉन्ड के फॉर्म में स्टोर होती है। देखिए बच्चों, सीएच बॉन्ड के फॉर्म में स्टोरेज होता है, सीएच बॉन्ड के फॉर्म में ये एनर्जी का स्टोरेज होता है, लेकिन पीएच बॉन्ड के फॉर्म में ये एनर्जी तभी कन्वर्ट होगी जब इमीडिएटली पीएच बॉन्ड को यूज करना होगा, मतलब इमीडिएटली पीएच बॉन्ड को तोड़ना होगा। मतलब एटीपी तभी बनेगा जब इमीडिएटली उस एटीपी को टूटना है। मैंने कहा ना आपसे, जब हम भागेंगे तो उस दौरान मुझे एनर्जी ज्यादा चाहिए, तो मेरे मसल सेल्स में, मेरे, अ, लीवर सेल्स में ग्लाइकोजन स्टोर्ड है जो सीएच बॉन्ड रखता है, वो टूटेगा, उससे एनर्जी रिलीज होगी और उस एनर्जी से हम पीएच बॉन्ड बनाएंगे एटीपी, और एटीपी टूटेगा और एटीपी से जो एनर्जी निकलेगा उससे मेरे मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा। समझ रहे हो? एटीपी से मेरा मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेगा और हम भाग जाएंगे। तो कुल मिला के कहने का बात यह है, ये सच बात है कि during the course of evolution complex compound, sorry, मतलब कि लिविंग ऑर्गेनिज्म ने इस कॉम्प्लेक्स को सिंपल में कन्वर्ट कर करके जो एनर्जी रिलीज होता है उससे रिलीज होने वाली एनर्जी को स्टोर करना सीख लिया है सीएच बॉन्ड और पीएच बॉन्ड फॉर्म में। ये सच है। और मैं बताऊं, इस एनर्जी का काम केवल इस एनाबॉलिज्म और ये एटीपी बनाने में नहीं, इस मतलब इस एटीपी का काम केवल इसमें नहीं है कि एनर्जी, अ, मतलब कि दे दे एनाबॉलिज्म में, और भी काम है। जैसे मैंने कहा ना अभी मैकेनिकल वर्क, अभी बोला ना कि मैं भागूंगा, उसमें मैकेनिकल वर्क में भी काम है। दूसरा कि मान लो कि मेरा बॉडी में ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को मेंटेन करना है, क्या करना है? ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को मेंटेन करना है। पूरा मैकेनिज्म पढ़ाऊंगा, counter current mechanism, excretory system, human physiology में, वहां आपको एटीपी का रोल समझ में आ जाएगा। ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन का मतलब इतना समझो कि बॉडी में सॉल्ट और वाटर का एक खास कंसंट्रेशन होता है और इस खास कंसंट्रेशन को मेंटेन करने के लिए ऊर्जा की जरूरत होती है, एनर्जी की जरूरत होती है, और वो एनर्जी भी एटीपी से ही मिलता है। दूसरा हीट बैलेंस, हीट बैलेंस मैं इसको भी आपको एक्सप्लेन कर दूंगा इकोलॉजी में। जब हमें गर्मी लगती है तब भी हमें हीट बैलेंस की जरूरत है, तब हम स्वेटिंग करते हैं, उसमें भी एटीपी का रोल है। और जब हमें ठंड लगती है तब हम शिवरिंग करते हैं, कांपते हैं, उसमें भी एटीपी का रोल है। मतलब आपके बॉडी का टेम्परेचर लगभग लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास ही रहना चाहिए, पैंतीस से सैंतीस के बीच में, और इसको मेंटेन करने के लिए एटीपी की आवश्यकता है। तो कुल मिला के ये जो कैटाबॉलिक रिएक्शन है ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना एनाबॉलिक है। मैंने अभी कहा था आपसे, हर कैटाबॉलिक रिएक्शन नुकसानदेह नहीं होगा, लेकिन हाँ अगर किसी दिन ऐसे कोई कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का ब्रेकडाउन होने लगे जो आपके बॉडी के लिए वेरी यूजफुल था, वो टूटने लग जाए सिंपल में, तो ये आपके बॉडी के लिए नुकसान होगा। कुल मिला के I think कि अब सभी लोग समझ चुके होंगे कि मेटाबॉलिज्म क्या होता है। मेटाबॉलिज्म सेल के अंदर चलने वाले ऑल रिएक्शन को एक साथ मेटाबॉलिज्म कहते हैं, जो बायोकेमिकल रिएक्शन है। और वो दो टाइप का होता है। अगर मेटाबॉलिज्म में किसी चीज का सिंथेसिस हो रहा हो, मतलब कंस्ट्रक्शन चल रहा हो, तो एनाबॉलिज्म। कहीं पे डिस्ट्रक्शन चल रहा हो, मतलब टूटने का काम चल रहा हो, तो कैटाबॉलिज्म। सभी को मेटाबॉलिज्म क्लियर है? हाथ खड़ा कीजिए। सभी को मेटाबॉलिज्म क्लियर है? हाथ खड़ा कीजिए। चलिए, मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो मैं एक एक करके जल्दी से पूछ लेता हूं, एक एक करके। अतीक को doubt?
No sir.
Irhan?
No sir.
Monu को डाउट मेटाबॉलिज्म में? मोनू सुन पा रहे हैं? सुन नहीं पा रहे वो, या फिर उनका साउंड ऑन नहीं हो रहा। नवीन को doubt?
No sir.
Riva?
No sir.
Shivanand?
Sir मेरा नेटवर्क इशू बहुत ज्यादा हो रहा है सर।
तो आप रिकॉर्डिंग देख लीजिएगा। सिद्धार्थ, सिद्धार्थ भी सुन नहीं पा रहे हैं, उनका तो साउंड ऑन ही नहीं है। मोनू सुन पा रहे हैं?
Yes sir.
कोई डाउट है मेटाबॉलिज्म में?
No sir.
बढ़े आगे।
Yes sir.
चलिए, तो अब आगे हम आपसे बात कर रहे हैं, क्या पता है मोनू का डाउट है सर, कंज्यूम और absorb both are same word. हाँ हाँ मोनू, सेम वर्ड, कंज्यूम और एब्जॉर्ब सेम वर्ड। अरे मतलब कंज्यूम करना, एब्जॉर्ब करना, उसमें टेक्निकल डिफरेंस होगा। एब्जॉर्प्शन में कहीं कोई सरफेस का इन्वॉल्व होना जरूरी है, और कंज्यूम का मतलब अपटेक करना। तो एब्जॉर्प्शन जो है वो तो कंज्यूम है ही, कंजम्पशन तो है ही, लेकिन हाँ हर कंजम्पशन एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। मैंने अरे अरे देखो चाय ठंडा भी गया, मैं ये चाय पीऊंगा, कंजम्पशन है, मैं चाय पी रहा हूं। अब अगर इस चाय को मेरे सेल्स ने एब्जॉर्ब कर लिया सरफेस के द्वारा, तो वो एब्जॉर्प्शन है। टेक्निकल डिफरेंस है, लेकिन आमतौर पे एक ही चीज है, ठीक है।
चलिए, अब आगे हम आपसे बात करते हैं। एक बात पता है बच्चों, ये तो मैंने अभी आपसे मेटाबॉलिज्म के बारे में बात की, मेटाबोलाइट्स के बारे में बात किया। मैं आपको आइडिया देता हूँ ये लिविंग सेल्स में कर क्या रहा है। पता आपको मैं बायोडाइवर्सिटी पढ़ाऊँगा, प्लांट डाइवर्सिटी और एनिमल डाइवर्सिटी, इसको बोलते हैं मिला के बायोडाइवर्सिटी। मैं आपको जब बायोडाइवर्सिटी पढ़ा दूँगा पूरा, आपको मैं रियलाइज कराऊँगा कि इस दुनिया में ना अलग अलग टाइप के कई सारे ऑर्गेनिज्म हैं, और फिर एक एक स्पीसीज की कई सारे फिर अलग अलग सब प्रजाति है, मतलब सब स्पीसीज है, मतलब बहुत डाइवर्सिटी है। आपको मैं इतना लिबर्टी देता हूं कि आप इस डाइवर्सिटी में से, आप इस डाइवर्सिटी में से कोई भी एक ऑर्गेनिज्म उठा के ले आओ, कोई भी एक ऑर्गेनिज्म, एनी ऑर्गेनिज्म, लो मैंने लिखा एनी ऑर्गेनिज्म आप उठा के ले आओ, ठीक। अब मुझे उठा के ले मत, मत लेके चले जाना, फिर पढ़ाएगा कौन तुम्हें। अरे इस दुनिया में डाइवर्सिटी में कोई भी ऑर्गेनिज्म उठा के ले आओ और उस ऑर्गेनिज्म का कोई भी एक सेल निकाल लो, एनी सेल, कोई भी सेल, पाबंदी नहीं है, कोई भी सेल निकाल लो, जिंदा होना चाहिए बस, एनी लिविंग सेल, कोई भी एक सेल निकाल के ले आओ। इस डाइवर्सिटी से कोई भी ऑर्गेनिज्म उठाओ, कोई भी सेल निकाल के ले आओ। आप उस सेल के अंदर क्या गौर करोगे पता है? उस सेल्स के अंदर हैव मेनी केमिकल्स, बहुत सारे केमिकल्स हैं बच्चों, यस, बहुत सारे केमिकल हैं और वही सब बायोमोलिक्यूल हैं, वही सब मेटाबोलाइट्स हैं। और पता है बच्चों, खास बात तो ये है कि एक सेल के अंदर कोई भी सेल, हमारे लिवर का सेल, हमारे लंग्स का सेल, हमारे किडनी का सेल, हमारे स्टमक का सेल, हमारे इंटेस्टाइन का सेल, हमारे माउथ का सेल, हमारे बॉडी का कोई भी सेल, हमारे नहीं, इस दुनिया में कोई भी ऑर्गेनिज्म, कुत्ता बिल्ली गाय घोड़ा भैंस कोई भी, इस दुनिया प्लांट कोई भी, कोई भी ऑर्गेनिज्म उठा के ले आओ, उसका कोई भी सेल उठा के ले आओ, उस सेल के अंदर आप देखोगे कि कई सारे केमिकल्स हैं। खास बात तो ये है कि वो सारे केमिकल्स का अपना एक स्पेसिफिक कंसंट्रेशन है। ऐसा नहीं है कि आपके सेल्स के अंदर एक सेल में एक किलो ग्लूकोज है, दूसरे सेल में पौने दो किलो, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि प्लांट के सेल्स के अंदर स्टार्च भर भर के और आपके अंदर नहीं है, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि बैक्टीरिया के सेल के अंदर जो चीज नहीं है वो चीज आपके अंदर है, ऐसा हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि एक बैक्टीरिया के सेल्स के अंदर कोई पर्टिकुलर केमिकल खूब है, कोई है ही नहीं। देखिए भाई, कौन सा केमिकल प्रेजेंट होगा सेल्स के अंदर किस ऑर्गन में, ये उसका एडेप्टेशन डिसाइड करता है। लेकिन जो भी केमिकल मौजूद है ना, वो अपने स्पेसिफिक कंसंट्रेशन में मौजूद है। मैं फिर बोल रहा हूं ये बात, और उस कंसंट्रेशन को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं अलग अलग टर्म्स में, जैसे मोल पर सेल। बताओ, एक टर्म हुआ ना, एक कंसंट्रेशन टर्म हुआ ना, पढ़ते हो ना मोल में कंसंट्रेशन टर्म, तो वहां पढ़ते हो मोल पर लीटर, ऐसा कुछ पढ़ते हो? अरे बोलो। लेकिन यहां हम आपसे क्या बात कर रहे हैं, यहां हम आपसे बात, क्या हो गया, बैक मिट गया सारा, अच्छा यहाँ आ गया, ठीक है। हाँ, तो मैं क्या बात कर रहा था कि अगर आप बात कर रहे हो मोल पर सेल, तो समझ रहे हो ये डिसाइड कर रहा है एक्स मोल पर सेल, एक सेल के अंदर इतना ही कंसंट्रेशन होगा उसका। अच्छा, ऐसे मान लो आपके बॉडी के अंदर बहुत सारे फ्लूइड है, ब्लड, प्लाज्मा, इसमें क्या है, फ्लूइड है, तो हम बात करेंगे मोल पर लीटर। क्या बात करेंगे, मोल पर लीटर, या फिर मिली मोल पर एम एल एटसेट्रा। ये सारे कंसंट्रेशन टर्म आप पढ़ चुके हो मोल में। तो ये चीजें आपको ये आगाह करता है कि ये बिल्कुल ना समझें कि सेल के अंदर कोई भी केमिकल मर्जी पड़े जितना आ जाएगा, नहीं। बड़ा अद्भुत है ये डाइवर्सिटी, बड़ा अद्भुत है ये लिविंग वर्ल्ड, इसको कभी देखने की कोशिश कीजिए आप। मैं एग्जांपल देता हूं, मैं एग्जांपल देता हूं। आपके ब्लड के अंदर, ब्लड एक फ्लूइड है ना, आपके, आपके बॉडी का फ्लूइड है ब्लड। आपके ब्लड के अंदर जो ग्लूकोज डिजोल्व है, ब्लड के अंदर मैं बात कर रहा हूं, सेल के अंदर नहीं, जो ग्लूकोज डिजोल्व है उसकी एक खास मात्रा है और वो है 4.5 से 5 मिलीमोल, 4.5 से 5 मिलीमोल पर 100 ml of blood. मतलब इतना ही होना चाहिए, मैं बता रहा हूं इतना ही होना चाहिए। अगर इससे कम हुई तो भी नुकसान है, ज्यादा हुई तो भी नुकसान है, इतना ही होना चाहिए। और ऐसा नहीं कि वो ग्लूकोज भरा रखा पड़ा होगा उसके अंदर ऐसे ही रखा, नहीं, उसका यूटिलाइजेशन हो रहा है और लगातार ग्लूकोज आ रहा है, लेकिन फिर भी उसका कंसंट्रेशन 4.5 से 5 मिलीमोल ही होना चाहिए ब्लड में। अगर इससे कम और ज्यादा हुई तो नुकसान है। और बताऊं, और बताऊं, मैं आपको एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ाऊंगा, एंडोक्राइन सिस्टम, दुनिया भर के हार्मोन से आपका परिचय कराऊंगा। तो ये जो हार्मोन्स होते हैं ना, हार्मोन, ये काफी हाईली रिएक्टिव होते हैं, और जो चीज हाईली रिएक्टिव होती है उसकी रिक्वायरमेंट कम होती है। मैं बताऊं, ये आपके ब्लड में नैनोग्राम्स में होते हैं, नैनोग्राम्स पर लीटर, समझ रहे हो? एक लीटर में नैनोग्राम्स के मात्रा में हार्मोन होगा, बहुत कम चाहिए, बहुत कम।
मतलब आप समझ रहे हो, उससे ज़्यादा हुआ तो नुकसान है, कम हुआ तो भी नुकसान है। ना ही कोई चीज़ का अति सही है, ना ही कोई चीज़ का कमी सही है, एक रेंज में सब कुछ सही है। जैसे आपको मैंने ग्लूकोज का एग्जांपल बता दिया, हार्मोन का एग्जांपल बता दिया, आपके बॉडी का बता दिया, ब्लड का। ये एग्जांपल एनसीईआरटी के याद रखिएगा डाटा। ग्लूकोज कितना होना चाहिए? 4.5 से 5 मिलीमोल। हार्मोन नैनोग्राम्स में होना चाहिए पर लीटर में। तो ये आपको क्या आगाह करता है पता है? कि ये सारे केमिकल आपका बॉडी में एक खास कंसंट्रेशन में मौजूद है। एक बात बताइए, ये सारे केमिकल आपके बॉडी के सेल्स के अंदर बैठ के तमाशा देख रहे हैं क्या? बिल्कुल नहीं। ये सारे केमिकल आपके सेल के अंदर कहाँ से आए? मज़ाक है क्या? ये सारे केमिकल क्या कर रहे हैं आपके बॉडी के सेल्स के अंदर? आपका सेल है, क्या कर रहे हैं वो पता है? वो सारे केमिकल एक केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व हो गए हैं जिसका नाम है मेटाबॉलिज्म। वो सारे केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व हो गए हैं। और एक बात बताऊँ, आप फिजिक्स में भी पढ़ते होगे और आप केमिस्ट्री में भी पढ़ते होगे, थर्मोडायनेमिक्स में भी पढ़ते होगे, थर्मोडायनेमिक्स दोनों दोनों ही तरफ़ चैप्टर है, आप पढ़ते होगे कि इस दुनिया में जो भी केमिकल रिएक्शन है या कोई भी रिएक्शन है, तो आपको पता है ना कि वो इक्विलिब्रियम की तरफ़ शिफ्ट होना चाहती है। बोलिए, इतना तो पता होगा सबको। वो इक्विलिब्रियम की तरफ़ क्या होनी चाहती है? शिफ्ट होनी चाहती है। और आपको यह भी पता है, अगर रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे आ गया तो रिएक्शन कंप्लीट हो गया। अरे बोलो, इतना तो पता है ना कि अगर रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे आ गया तो रिएक्शन कंप्लीट हो गया, अब रिएक्शन को परफॉर्म कराने की ज़रूरत नहीं है। मतलब समझ पा रहे हो, रिएक्शन नहीं होगा तो उस केमिकल का कोई काम नहीं है, अब नो वर्क नहीं होगा रिएक्शन, रिएक्शन कंप्लीट होगा इक्विलिब्रियम पे आ गई तो। और अगर नो वर्क, एक बात जान लो, अगर जीवन में कोई काम ही नहीं है तो वो लाइफ नहीं है, वो ज़िंदगी ज़िंदगी है नहीं जिस ज़िंदगी का कोई मकसद ना हो। और मकसद है तो काम है, काम है तो मकसद है। नो वर्क नो लाइफ। जब काम ही नहीं है, रिएक्शन रुक गए सारे, कंप्लीट हो गया रिएक्शन, रिएक्शन कंप्लीट हो गए, जीवन समाप्त। कोई रिएक्शन नहीं चल रहा आपके सेल के अंदर, सारे सेल के रिएक्शन रुक गए, जीवन समाप्त, काम ही नहीं है, उस केमिकल का कोई काम ही नहीं है सेल के अंदर, जीवन समाप्त, रिएक्शन कंप्लीट हो गया। आप ज़िंदा रहना चाहते हो? अरे ज़िंदा रहना चाहते हो, यस और नो? कितने लोग चाहते हो ज़िंदा रहना? अगर आप ज़िंदा रहना चाहते हो तो ठूस लो भेजे में, चाहे जो करना पड़े, इस केमिकल रिएक्शन को ज़बरदस्ती नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट में लेके जाएँगे, चाहे इसके लिए मुझे जीवन में जो भी काम करना पड़े।
अरे रिएक्शन तो चाहती है कि हम इक्विलिब्रियम में चले जाएं। हर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन चाहती है कि हम इक्विलिब्रियम को अटेंड कर लें और रिएक्शन को कंप्लीट करा दें, और रिएक्शन कंप्लीट होते ही नो वर्क नो लाइफ। लेकिन अगर आप चाहते हो लाइफ रहे आपकी, अगर आप चाहते हो आप जिंदा रहें, जबरदस्ती चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े, आपके सेल के अंदर जो केमिकल रिएक्शन चल रहा है उसको जबरदस्ती नॉन इक्विलिब्रियम में शिफ्ट करो। एक बात बताओ, इस दुनिया में कोई भी काम जबरदस्ती फोकट के होता है क्या? कुछ नहीं होता फोकट में। अगर आपको जबरदस्ती मन लगाना है पढ़ाई करने में तो उसके लिए भी आपको परिश्रम करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि आपके सेल का केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रियम में शिफ्ट ना हो, एनर्जी दो, खर्चा लगाओ, खर्चा, बिना खर्चा के कुछ नहीं। एनर्जी दो, एनर्जी। अरे भाई एनर्जी कहां से आएगा? कोई दिमाग लगा सकता कहां से आएगा energy? Catabolism, a type of metabolism. मतलब मेटाबॉलिज्म है तो केटाबॉलिज्म भी है, और केटाबॉलिज्म है तो एनर्जी भी रिलीज होगी, और यही एनर्जी जबरदस्ती उस केमिकल रिएक्शन में इन्वॉल्व होने वाले रिएक्शन के जो प्रोडक्ट हैं या इंटरमीडिएट हैं, सॉरी जो सबस्ट्रेट और इंटरमीडिएट हैं, उसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने ही नहीं देंगे, रिएक्शन को एक्चुअली कंप्लीट होने ही नहीं देंगे। सपोज that इस ए को कन्वर्ट होना था ई में, होने ही नहीं, ई में कन्वर्ट हो जाएगा ना, तो फिर कभी ए और ई वाला रिएक्शन चलेगा ही नहीं। तो जबरदस्ती एनर्जी लगाओ, इस रिएक्शन को टर्न कर दो और बी में कन्वर्ट करा दो। तो इसका मतलब तो ये है ना, जब तक मेटाबॉलिज्म तब तक केटाबॉलिज्म, और तब तब एनर्जी रिलीज होगी, और एनर्जी रिलीज होगी तो वो केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रियम की तरफ शिफ्ट नहीं होगा, वो नॉन इक्विलिब्रियम की तरफ शिफ्ट होगा। एक बात बताइए, अगर रिएक्शन कंप्लीट नहीं होगी तो रिएक्शन क्या चाहेगा? रिएक्शन कंप्लीट करना या बैठ जाएगा? वो तो आप ना चाह रहे हो कि रिएक्शन कंप्लीट ना हो। बोलो रिएक्शन क्या चाहेगा? रिएक्शन क्या चाहेगा? कितनों को लगता है कि वो तो चाहेगा रिएक्शन कंप्लीट हो जाए? कितनों को ऐसा लगता है? ऑब्वियस बात है यार, रिएक्शन तो यही चाहेगा कि हम कंप्लीट हो जाएं, लेकिन आप चाहते हो नहीं हो, तो रिएक्शन चाहेगा कि कंप्लीट हो जाए। तो इसका मतलब आप चाहोगे नहीं हो, वो चाहेगा हो। इस कदर में नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट मेंटेन रहेगा, और जब तक नॉन इक्विलिब्रियम रहेगा तो रिएक्शन चाहेगा कि कंप्लीट हो। मतलब बताओ, सेल के अंदर जो केमिकल है उसका वर्क है या नहीं है? यस।
वर्क है तो लाइफ है, वर्क है तो लाइफ है। जब तक आपके जीवन में कोई ना कोई काम है तब तक लाइफ है। अब आपको मैं ये बहुत प्रैक्टिकल बात है। आप देखो जो लोग थोड़ा बुद्धिमान टाइप के होते हैं वो बुढ़ापे में भी काम करना नहीं छोड़ते, कोई ना कोई काम में इन्वॉल्व रहेंगे वो। उनको पता है कि अगर मैंने काम करना छोड़ दिया, अगर हम बेड पे चले गए तो हम जल्दी मरेंगे, और अगर हम जब तक हमारा हमारे से हो रहा है हम तब तक काम करते रहे तो इसका मतलब क्या है कि आप एनर्जी की रिक्वायरमेंट लगा रहे हो बॉडी में और एनर्जी रिलीज करा रहे हो, और वो एनर्जी आपके सेल्स को इक्विलिब्रियम में नहीं जाने दे रहा, केमिकल रिएक्शंस को नॉन इक्विलिब्रियम में मोड़ मोड़ के ला रहा है। मतलब जब तक वर्क तब तक लाइफ। तो बोलिए यहां से आप एक बात कंक्लूड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं कि लाइफ और मेटाबॉलिज्म सिनोनिम्स है। अरे लाइफ है तो मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म है तो लाइफ। अरे बोलो क्या विदाउट मेटाबॉलिज्म लाइफ इमेजिन कर किया जा सकता है? नहीं। और क्या विदाउट लाइफ मेटाबॉलिज्म हो सकता है? बिल्कुल नहीं। मेटाबॉलिज्म नहीं तो लाइफ है ही नहीं ना, वो तो डेड बॉडी है। इसीलिए आज से मेरा एक डायलॉग आप अपने जहन में डाल लीजिए। आज से मैं आगे पूरी बायोलॉजी में आपको एक डायलॉग बोलूंगा कि मेटाबॉलिज्म जिंदा को जिंदा बनाए रखता है। क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है? यस और नो? मैं बोल रहा हूं मेटाबॉलिज्म जिंदा को जिंदा बनाए रखता है, बिल्कुल बनाए रखता है। और ये भी बात सुन लीजिए, जो एक बार मर गए उसके अंदर फिर मेटाबॉलिज्म कभी नहीं चलेगी। अब आप बोलोगे सर ये मेटाबॉलिज्म कब तक चलेगा ये कौन डिसाइड करता है? मुझे नहीं पता, आपको भी नहीं पता, साइंटिस्ट को भी नहीं पता और डॉक्टर को भी नहीं पता। डॉक्टर तो बस इतना करते हैं कि मेटाबॉलिज्म रुक नहीं जाए। मेटाबॉलिज्म में थोड़ा सा गड़बड़ी आया, भागे गए डॉक्टर के पास। लीवर में प्रॉब्लम आया तो लीवर के पास गए, स्टमक में आया तो स्टमक वाले के पास गए, लंग्स में आया तो लंग्स वाले के पास गए, ब्रेन में आया तो ब्रेन। तो डॉक्टर बस इतना कर सकते हैं कि मेटाबॉलिज्म को रुकने नहीं देंगे। अगर रुक गई ना तो डॉक्टर बस एक वर्ड बोलेंगे, सॉरी मैं बचा नहीं पाया, बस। कोई डॉक्टर इस धरती पे ऐसा नहीं हुआ अभी तक मेटाबॉलिज्म रुक जाओ और बोल देगा रुको मैं ट्राई करता हूं एक बार मेटाबॉलिज्म वापस लाने का। जिस दिन ये हो जाएगा ना उस दिन हम मान लेंगे कि हम गॉड की डिस्कवरी कर लिए। एक्चुअल में ये मेटाबॉलिज्म कब तक चलेगा ये सब कुछ सेल ही डिसाइड करता है। अगर आप बहुत डीप में जाएंगे ना तो आपको पता चलेगा हर सेल में परमात्मा है, हर सेल में गॉड है, इस दुनिया के हर लिविंग ऑर्गन के हर सेल में गॉड बैठा है और वो डिसाइड कर रहा है कि ये सेल कब तक चलेगा। हाँ, लेकिन उसका एक नेचुरल एज डिसाइड कर दिया गया है कि इतना समय तक तो मेटाबॉलिज्म। एक मिनट रुकेगा, मैं बस थोड़ा वो कोविड वाला वैक्सीन ले लेता हूँ, ठीक है? वो आ गए हैं वो लोग, तो आप लोग इतना देखिए जल्दी से, मैं दो मिनट में वैक्सीन लेके आ रहा हूँ, ठीक है? दो मिनट में मैं वैक्सीन लेके आ रहा हूँ, इतना देखिए जल्दी से।
मैं आप लोग से नए मीटिंग में मिलता हूँ, नया मीटिंग क्रिएट करता हूँ, ठीक है? मैं थोड़ा वैक्सीन लेके आता हूँ पाँच मिनट में। नया मीटिंग क्रिएट करूँगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, क्लास चलेगी अभी।